Elite Study platform पर आप सभी का स्वागत है। इस सीरीज़ में हम डिस्कशन करेंगे Himachal Pradesh के वर्ष भर के जो भी टॉप क्लास Current Affairs रहेंगे उसकी आपको एक सेपरेट क्लास दी जाएगी, क्योंकि आपको ज्ञात है Himachal Pradesh में आ, कुछ ही दिनों में बीस हज़ार पदों पर बम्पर भर्तियां होने जा रही है। तो आपको अपने कमीशन की तैयारी के लिए अच्छे से अपनी तैयारी को आगे बढ़ाना होगा। तो उसके लिए Elite Study टीम फिलहाल आपके लिए यहाँ पर बहुत ही बेहतरीन उच्च क्वालिटी का जो हमारा कंटेंट रहेगा उसके Himachal Pradesh Current Affairs की सीरीज शुरू कर रही है। देखिए, इसमें हम पढ़ेंगे जो भी Himachal Pradesh से संबंधित वर्ष भर की जितनी भी घटनाएं हैं उसके बारे में आपको पढ़ाएंगे। और देखिए, जब ये वर्ष भर की घटनाएं घटित होती है उसमें कुछ नए काम होते हैं, कुछ नई नियुक्तियां होती है। जैसे आपको बात करें Himachal Pradesh में उप मुख्यमंत्री पहली बार बने हैं, तो देखिए उसका कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविज़न क्या है, एट प्रेजेंट भारत के किन किन राज्यों में उप मुख्यमंत्री बनाए गए हैं, ये सारी चीज़ें देखिए हम यहाँ पे एक विस्तृत वे में डिस्कशन करेंगे। Himachal Pradesh में कौन कौन सी नई नियुक्तियाँ हुई है, हिमाचल प्रदेश सरकार की <coughs> नवीन योजनाएं कौन कौन सी है और जो पिछली गवर्नमेंट थी उसकी कौन कौन सी योजनाओं को बंद कर दिया गया है। हिमाचल प्रदेश विधानसभा के चुनाव हुए हैं उसका विश्लेषण भी आपको इस सीरीज़ में देखने को मिलेगा। Himachal Pradesh Current Affairs के एमसीक्यू हमारी टीम आप लोगों के लिए लगा लेकर आई है, उसके साथ में सिंगल लाइनर भी आपको देखने को मिलेंगे। और अंततः इस सीरीज़ में हम आपको पढ़ाएंगे गिरिराज समाचार पत्र का सारांश। तो ये पूरे के पूरे वर्ष भर की जो उत्कृष्ट घटनाओं का सारांश है ये आपको इस सीरीज़ में देखने को मिलेगा। तो आइए सबसे पहले बात करते हैं Himachal Pradesh में दुनिया का दूसरा बड़ा रोपवे। देखिए, आपको बता दें, आपको इस तरह से चीज़ें याद रखनी होगी अपने दिमाग में थोड़ा एक, जैसे आप जब भी आप पढ़ने के लिए बैठें, एक बार यदि आपको वीडियो में समझ नहीं आ रहा है आप दो बार वीडियोज़ को सुनिए। जब कभी भी आप ट्रैवलिंग कर रहे हैं तब भी आप इन सीरीज़ को कंटिन्यूसली सुनते रहिएगा, इससे एक बहुत बड़ा लाभ आपको होने वाला है। देखिए, जब आप किन किसी चीज़ को बार बार सुनते हैं या किसी और चीज़ के साथ में इंटर रिलेट करते हैं तो निश्चित तौर पे चीज़ें आपको लंबे समय तक याद रहेगी। ये जो सीरीज़ है हमारी हिमाचल प्रदेश प्रशासनिक सेवाओं की बात करें या क्लर्क से लेकर एचएस तक की परीक्षाओं के लिए आपके लिए उपयोगी साबित होने वाली है। तो यहाँ पे हम आपको बता दें कि Himachal Pradesh में दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा रोपवे बनाया जाएगा। और देखिए रोपवे कहाँ पे होगा, ये शिमला में बनेगा, जिला इसका शिमला रहेगा। और इसके लिए जो लागत यहाँ पे प्रस्तावित की गई है 1515 करोड़ रुपए रहेगी। और देखिए यह जो प्रोजेक्ट है इसकी तेरह दशमलव thirteen point seven nine kilometre लंबा होगा, इसमें तेरह स्टेशन रहेंगे और 660 ट्रॉलियाँ इसमें लगेगी। तो आप याद रखिएगा, Himachal Pradesh की जो राजधानी है शिमला, वहाँ पर दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा रोपवे स्थापित किया जा रहा है।
अगली खबर है ई कुबेर सॉफ्टवेयर क्या है। देखिए जब कुबेर शब्द आ जाए तो आप थोड़ा सा देखिए यहाँ पे अपना ब्रेन भी अप्लाई कर सकते हैं। कुबेर मीन्स धन से आप इसको रिलेट कर सकते हैं। तो Himachal Pradesh में जब आप सरकारी नौकरी में आएंगे तो देखिए जो सरकार का धन होता है, सरकार को जो टैक्सीज आते हैं या सरकार की जो इनकम होती है या सरकार की जो लाइबिलिटीज़ होती है, सरकार ने एम्प्लॉयज़ की सैलरी देनी है, ये सारा का सारा काम सरकार की ट्रेजरी से किया जाता है, जिसे आप एक सरकारी आ, खाता भी कह सकते हैं। एक सरकारी खाता होता है, एक सरकार का अपना वहाँ से पूरी की पूरी लाइबिलिटीज़ वहाँ से सरकार के द्वारा इसका निर्वहन किया जाता है। तो देखिए जो ई ई कुबेर सॉफ्टवेयर है ये आपने याद रखना है, इसको आपने सीधा इंटररिलेट करना है सरकारी ट्रेजरी के साथ में। देखिए यदि हम बात करें पिछले एच एस नायब तहसीलदार या लाइट सर्विसेज की परीक्षा की, तो वहाँ पे देखिए किस तरह के हमें Himachal Pradesh के Current Affairs देखने को मिले थे। आपसे एक सूची वन होगी, सूची टू होगी। सूची वन में कुछ कंटेंट्स के नाम होंगे तो आपको सूची टू के साथ में वो मैच करने होते हैं। ये ट्रेंड आज के समय में Himachal Pradesh में बहुत ज़्यादा देखने को मिल रहा है, तो आप इन चीज़ों को अच्छे से अपने दिमाग में बैठा लीजिएगा। देखिए सॉफ्टवेयर के माध्यम से क्या होगा, जितना भी सरकार के ट्रेजरी का जो लेखा जोखा होता है उसमें पूर्ण ट्रांसपेरेंसी होगी, काम में स्पीडअप होगा। और इसके अलावा इस सॉफ्टवेयर के माध्यम से सरकार की तरफ से विभिन्न तरह की योजनाएं चलाई जा रही है। कई बार देखिए जैसे हम बात करें यहाँ पे हमारे जो किसान होते हैं, किसानों के लिए एक योजना चलती है सरकार के, जिसमें उनको आ, तीन महीने बाद आई थिंक दो हज़ार रुपये के आसपास दिया जाता है, तो डायरेक्ट सरकार को भेजना होता है। तो देखिए यूनियन गवर्नमेंट उसको भेजती है, टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करती है, एकदम से वो पैसे खाते में चले जाते हैं। इसी तरह से हमारी Himachal Pradesh सरकार है, यदि अभी बात करेंगे आप, सुखाश्रय योजना शुरू की गई है, उसके अंतर्गत देखिए लाभार्थियों की सहायता करनी है। अभी देखिए उसी में एक लड़की है जिसका अभी एक दो लाख रुपए का प्रोजेक्ट स्वीकृत किया गया है। देखिए जब वो सारी चीज़ें हमारी ऑनलाइन जुड़ जाएगी तो ये एकदम से सीधा लाभार्थी के खाते में ये पैसे पहुंच जाते हैं। तो ये आपने याद रखना है कि इसके माध्यम से ई कुबेर सॉफ्टवेयर के माध्यम से Himachal Pradesh का जो सरकारी ट्रेजरी है ये ट्रांसपेरेंट होगा, तीव्र गति से काम करेगा और सीधे इसके खाते में, सीधे इसमें जो लाभार्थी के खाते में पैसे आएंगे। इस प्रक्रिया के तहत केवल मात्र नेफ्ट और आरटीजीएस पेमेंट के लाभार्थियों को लाभ मिल पाएगा। Himachal Pradesh में ई चार्जिंग अक्सर आप सुनते आ रहे होंगे। Himachal Pradesh के जो मुख्यमंत्री हैं उन्होंने भी कहा है कि इकतीस मार्च 2026 तक प्रदेश को हरित राज्य के रूप में विकसित किया जाएगा। तो देखिए हरित राज्य कब बनेगा, कैसे बन सकता है? तो देखिए हरित राज्य को बनने के लिए आपके पास एक इंफ्रास्ट्रक्चर भी होना चाहिए। तो प्रदेश सरकार का सबसे पहला काम है यहाँ पर कि जो ई वाहन है, जो इलेक्ट्रॉनिक वाहन हमारे इस प्रदेश में चलेंगे, इस प्रदेश के वातावरण को स्वच्छ रखेंगे। ईंधन की जो आप देखते होंगे कीमतें उसकी आसमान छू रही है, उनको नियंत्रित करने के लिए सरकारें चल रही है। तो यहाँ पर आपको बता दें कि प्रदेश में Himachal Pradesh सरकार के माध्यम से ई चार्जिंग स्टेशन स्थापित किए जाएंगे और इसमें देखिए सत्रह ई चार्जिंग स्टेशन को स्थापित करने की बात कही गई है।
जैसा कि आपको ज्ञात होगा, Himachal Pradesh सरकार का जो बजट पेश किया गया था आ, 2023 में, तो उसमें भी माननीय मुख्यमंत्री श्री सुखविंदर सिंह सुक्खू जी के द्वारा कहा गया था कि जो युवा नई ई टैक्सी या ई बस लेना चाहता है उसे Himachal Pradesh सरकार 50% तक की सब्सिडी भी देगी। इसके अलावा जो Himachal Pradesh का परिवहन विभाग है, जिसमें आप एचआरटीसी की बसेस देखते होंगे, इस पूरे के पूरे Himachal Pradesh की जो बसेस है धीरे धीरे इन्हें भी देखिए ई बसेस में, इलेक्ट्रॉनिक बसेस में परिवर्तित करने का काम प्रदेश सरकार के द्वारा शुरू कर दिया है। बालिकाओं के विवाह की आयु वर्तमान समय में यदि आप बात करेंगे तो देखिए जो लड़का है उसकी आयु 18 वर्ष निर्धारित की गई है, लड़की की उम्र 21 वर्ष, लड़की की शादी करने की जो आयु है वो 18 वर्ष है। लेकिन Himachal Pradesh सरकार के द्वारा यहाँ पे लड़कियों की जो उम्र है उसे 18 वर्ष से 21 वर्ष तक बढ़ाने के लिए एक कमेटी का गठन किया गया है। तो हो सकता है आने वाले समय में इस कमेटी की जो भी रिकमेंडेशन आएगी, यदि Himachal Pradesh सरकार उनको एक्सेप्ट कर लेती है तो Himachal Pradesh में भी जो लड़कियों की शादी करने की आयु 21 वर्ष यहाँ पे निर्धारित की जा सकती है। मुख्यमंत्री वन विस्तार योजना, देखिए तो आपको अंडरस्टूड है कि ये योजना हमारे किससे रिलेटेड है, वन विभाग से रिलेटेड है। लेकिन आपसे ये भी पूछा जा सकता है कि वन विभाग में करेगी क्या, तो यहाँ पे आपने याद रखना है प्रदेश भर में ड्राई हिल्स को हरा भरा बनाने के लिए एक सिस्टमेटिकली, एक चरणबद्ध तरीके से वनारोपण वहाँ पे किया जाएगा। तो देखिए इस योजना को नाम दिया गया है मुख्यमंत्री वन विस्तार योजना। और अब आपने सबसे महत्वपूर्ण चीज़ यहाँ पे याद रखनी है, इस योजना का जो शुभारंभ किया गया है बिलासपुर जिला के बियान घाट में 10 हेक्टेयर एरिया का चयन कर लिया गया है प्लांटेशन के लिए। इसके बाद इस योजना का विस्तार पूरे Himachal Pradesh में किया जाएगा। अब देखिए जो क्लर्क या छोटी परीक्षाओं की तैयारी कर रहे हैं उनसे पूछा जा सकता है कि मुख्यमंत्री वन विस्तार योजना कहाँ से शुरू की गई है, तो आप उसका उत्तर बिलासपुर जिला ही पूछेंगे उनसे। यदि आप बड़ी परीक्षाओं के पेपर देखेंगे, एच एस नायब तहसीलदार हो गया आपका या लाइट सर्विसेज हो गया, तो उसमें आपको ये नाम भी याद करने होते हैं। तो बिलासपुर जिला के बियान घाट, बस आपका पढ़ने का तरीका और आपका विजन इस तरह से आगे बढ़ना चाहिए कि आप किस घटना, किस इवेंट को कवर कर रहे हैं और उसको इंटररिलेट किसी घटना के साथ में जरूर कीजिएगा। सोलन में अपराध दर सबसे अधिक, तो आपको बता दें जो Himachal Pradesh का सोलन जिला है, देखिए सोलन जिले का जब नाम आता है तो देखिए इसको औद्योगिक क्षेत्र के लिए काफ़ी ख्याति प्राप्त है, क्योंकि वो चंडीगढ़ से भी बहुत ही नज़दीक है। तो यहाँ पे देखिए ट्रांसपोर्टेशन बहुत से यहाँ पे हम आपको बताना चाहेंगे कि जो भी हमारा एजुकेशन के क्षेत्र में भी एक्टिविटीज़ होती है, काफ़ी एक्टिवली सोलन उसमें कंट्रीब्यूट कर रहा है। तो देखिए जहाँ पे इंडस्ट्रियलिस्ट आती है या ज़्यादा पढ़ा लिखे हो रहे हैं, वहाँ पर भी देखिए अब एक बड़ी विचित्र घटनाएँ आपको देखने को मिलेगी। तो जो राज्य का आर्थिक और सांख्यिकी विभाग है, इनके द्वारा देखिए अपराध सूचकांक जारी किया गया है और इसमें सोलन जिले को अपराध दर में सबसे अधिक बताया गया है। तो आप यहाँ पे देखते होंगे, इससे पहले हम अक्सर सुनते थे कि Himachal Pradesh में जो सबसे ज़्यादा आपराधिक घटनाएं दर्ज होती है उसमें कांगड़ा जिला रहता था, लेकिन यहाँ पे देखिए, और देखिए राज्य सरकार का जो इकोनॉमिक और स्टैटिक डिपार्टमेंट है उसके द्वारा ये आंकड़े जारी किए गए हैं। तो देखिए अपराध सूचकांक महिलाओं के खिलाफ अपराध को ध्यान में रखता है, जैसे जिले की अपराध दर का आकलन करना है, इसका एक प्रमुख पैरामीटर रहता है। देखिए जहाँ पर फीमेल्स ही सिक्योर नहीं होगी तो आप उस प्रदेश को देवभूमि के नाम से कैसे उसकी जो इतनी ऐतिहासिक हिस्टोरिकल एक उपमा दी गई है आप उसको कैसे संजो कर रख सकते हो। तो यहाँ पे देखिए अपराध सूचकांक पर उच्चतम स्कोर के साथ हमीरपुर जिला Himachal Pradesh में सबसे सुरक्षित जिला है। देखिए हमीरपुर एजुकेशन रेट में नंबर वन है, लेकिन यहाँ पे अपराध बहुत ही जीरो है। तो यहाँ पे आप देख रहे होंगे यदि हम बात करें तो Himachal Pradesh का सबसे सुरक्षित जिला हमीरपुर माना जाता है। राज्य का जो औसत अपराध सूचकांक है जीरो दशमलव सिक्स जीरो नाइन यहाँ पर बताया गया है। देखिए लेकिन पाँच जिलों का स्कोर उस औसत से नीचे है। निश्चित तौर पे मैं आपको ये कह सकता हूँ कि यहाँ से आपको प्रश्न जरूर आने वाला है Himachal Pradesh की प्रशासनिक परीक्षा से लेकर क्लर्क तक की परीक्षा के लिए। तो तीन चार जो इफेक्ट आपको यहाँ पे बताए गए हैं इनको अच्छे से आप मेमोराइज कर लीजिएगा। Himachal Pradesh में जो अभी पुलिस की भर्ती होने वाली है उसमें जो फीमेल्स की रिजर्वेशन है इसकी जो परसेंटेज है वो थर्टी परसेंट कर दी गई है। तो देखिए अब आपको यहाँ पे कमेंट सेक्शन में बताना होगा, थोड़ा सा काम आपको करना होगा कि पूरे भारत के किस राज्य में जो पुलिस की भर्ती होती है उसमें सबसे ज़्यादा रिजर्वेशन दी जाती है, ये आपने बताना है, क्योंकि खबर काफ़ी सुर्खियों में रही है। और यदि आप नियमित रूप से Elite Study टीम की बुक्स को फॉलो करते हैं तो उसमें आपको ये प्रश्न भी मिल जाएगा। आपको बता दें Elite Study टीम हर वर्ष की तरह इस बार भी हमारी टीम के द्वारा ईयरली बुक अंग्रेजी और हिंदी में लॉन्च कर दी है। यदि आप उस किताब को रिव्यू करना चाहते हैं तो आप नीचे एक वेबसाइट देख रहे हैं W W W dot elite study co dot in, इस वेबसाइट में जाकर के आप इन किताबों को रिव्यू कर सकते हो। आगे बात करते हैं हिमक्राफ्ट कॉरपोरेशन दिल्ली हॉट में स्टॉल। तो देखिए दिल्ली में ये आयोजित किया गया है, एक हस्तशिल्प मेले का आयोजन किया गया। तो यहाँ पे देखिए हिमक्राफ्ट कॉरपोरेशन के द्वारा भी एक यहाँ पे स्टॉल लगाया गया था। और यहाँ पे हम आपको बता दें कि इसका जो आयोजन हुआ था 16 दिसंबर से 31 दिसंबर 2023 तक हुआ था। तो यहाँ पे हिमक्राफ्ट कॉरपोरेशन के स्टॉलों के अलावा हस्तशिल्प को बढ़ावा देने के लिए राज्य संचालित उद्यम हिमकॉस्ट द्वारा पाँच स्टॉल और राज्य ग्रामीण आजीविका मिशन द्वारा 20 स्टॉल लगाए गए थे। देखिए दिल्ली में यदि Himachal Pradesh की जो हस्तशिल्प कला है उसके यदि 35 स्टॉल आपको देखने को मिलते हैं तो निश्चित तौर पे जो हमारा Himachal Pradesh का हस्तशिल्प उद्योग है ये आने वाले समय में और भी ग्रो कर सकता है। तो जो बेरोजगार साथी है देखिए जिनको लग रहा है कि उनका कंपटीशन की दुनिया में बात नहीं बन रही है तो अपना सेल्फ एम्प्लॉयमेंट में भी आप आ सकते हैं। और Himachal Pradesh में बेरोजगारों के लिए एक मुख्यमंत्री स्टार्टअप योजना भी शुरू की गई है, आप उसका भी लाभ उठा सकते हो। तो यहाँ पे देखिए इस स्टॉल पे देखिए जो हमारे हस्तशिल्प उद्योग से संबंधित जितने भी प्रोडक्ट होते हैं, जैसे हिमाचली टॉल है, हिमाचली शॉल है, टोपी है या अन्य उत्पाद है। इसके अलावा देखिए अभी तो खाने में भी देखिए बहुत आगे हमारा Himachal Pradesh बढ़ बढ़ रहा है। जो हमारे पारंपरिक व्यंजन है उनको भी देखिए रिप्रेजेंट करके एक अच्छा रेवेन्यू जनरेट किया जा सकता है।
कृषि विश्वविद्यालय पालमपुर को पुरस्कार। देखिए Himachal Pradesh में एकमात्र एग्रीकल्चरल यूनिवर्सिटी है जो कि कांगड़ा जिला के पालमपुर में स्थित है। देखिए Himachal Pradesh इसके इस कृषि विश्वविद्यालय को फार्मर फर्स्ट सेंटर को भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद द्वारा सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन उत्कृष्ट पुरस्कार से नवाजा गया है। जो विद्यार्थी देखिए एग्रीकल्चर के सेक्टर में जाएंगे, किसी ने एंट्रेंस एग्जाम देना होगा या एग्रीकल्चर सेक्टर की कोई परीक्षा है, उनके लिए प्रश्न काफ़ी महत्वपूर्ण है। चूड़धार चोटी पर पहली बार हेलीकॉप्टर लैंडिंग। <clears throat> देखिए जो चूड़धार चोटी है याद रखिएगा, ये चोटी देखिए हमारे शिमला और सिरमौर के बीच में बढ़ती है, ये आपने याद रखना है। बहुत सी किताबों में हो सकता है आपको रॉन्ग इन्फॉर्मेशन भी दी गई हो, इसको बिल्कुल सिम सिरमौर के साथ में जोड़ दिया जाता है या शिमला के साथ में जोड़ दिया जाता है, जबकि ऐसा नहीं है। जो चूड़धार चोटी है शिमला और ये सिरमौर दोनों के बीच में पड़ती है, इतना आप याद रखिएगा। देखिए दक्षिण हिमालय का हमारा क्षेत्र पड़ता है, इसके साथ में जो हमारा पड़ोसी राज्य है पहाड़ी राज्य के नाम से जिसे जाना जाता है उत्तराखंड, देखिए उत्तराखंड के भी बीच में ही रहती है। देखिए यहाँ से हमारे भगवान सिरकुल जी महाराज की तपोस्थली भूमि भी इस चूड़धार को माना जाता है। याद रखिएगा भगवान सिरकुल जी महाराज की जो तपोस्थली है वो भी चूड़धार चोटी ही है। देखिए इस चोटी पर आप पहली बार हेलीकॉप्टर लैंडिंग के लिए देखिए कालाबाग के करीब 12 से 15 मिनट में लैंड हो जाएगा। देखिए शिमला से जब भी चलेगा, जैसा आपको कहा कि शिमला के दक्षिण में स्थित है, तो 12 से 15 मिनट में देखिए चूड़धार चोटी में पहुंचा जा सकता है। तो एक बहुत ही अच्छी पेशकश है। देखिए इस तरह की एक्टिविटीज़ से एक तरफ तो हमारा टूरिज्म सेक्टर बढ़ेगा, दूसरी तरफ जो Himachal Pradesh के दूरदराज के क्षेत्र है वहाँ पर सरकार की एक्सेस या जिस विकास की हम बात करते हैं कि ये Himachal Pradesh के हर कोने में पहुँचना चाहिए, तो इसकी भी देखिए कि यहाँ पर अच्छी सुगबुगाहट देखने को मिल रही है। Digital transformation conclave and awards 2023। देखिए Himachal Pradesh को लेह में आयोजित digital transformation conclave and awards 2023 के बारहवें संस्कार में दो प्रतिष्ठित पुरस्कार दिए गए हैं। तो यह कार्यक्रम Goa connect and Elog media ने लद्दाख के सूचना प्रौद्योगिकी विभाग के सहयोग से सरकारी क्षेत्र में डिजिटल तकनीक के माध्यम से उत्कृष्ट उत्कृष्ट योगदान के लिए आयोजित किया गया था। तो डिजिटल टेक्नोलॉजी और गवर्नेंस विभाग यानी डी टी एंड जी के तहत मुख्यमंत्री सेवा संकल्प योजना 1100 और हिम परिवार योजना के सफल क्रियान्वयन के लिए यह पुरस्कार दिया गया है। देखिए हम आपको बता दें Himachal Pradesh में जो मुख्यमंत्री सेवा संकल्प हेल्पलाइन है, आप सिंपली भी किसी भी समस्या के लिए 1100 नंबर पर डायल कर सकते हैं। वहाँ पे आप अपनी कंप्लेंट को दर्ज करवा सकते हैं, उसका लिखित में समाधान होता है। ये हमारे प्रदेश में एक शुरुआत हो चुकी है। हिम परिवार की यदि हम बात करें तो ये हमारी मेडिकल लाइन से संबंधित एक सर्विस है सरकार की। देखिए जो आयुष्मान भारत योजना के अंतर्गत कवरअप नहीं होते हैं उन परिवारों को सरकार हिम परिवार के माध्यम से स्वास्थ्य सेवाएं यहाँ पे उपलब्ध करवाती है। तो दोनों सेवाओं के लिए हिम परिवार परियोजना और मुख्यमंत्री सेवा संकल्प हेल्पलाइन के लिए Himachal Pradesh को पुरस्कृत किया गया है। रेणुका जी मेले में एकल उपयोग प्लास्टिक पर प्रतिबंध। देखिए रेणुका जी जो मेले का आयोजन है, इसका आयोजन होता है सिरमौर जिला में और ये छः दिवसीय मेला है, ये भी आप याद रखिएगा। टेट की परीक्षा की यदि हम बात करें तो वहाँ पर देखिए ऐसे ट्रेंडिंग प्रश्न पूछे जा रहे हैं आज की डेट में कि रेणुका मेला कौन से महीने में आयोजन होता है या कितने दिनों तक वो चलता है, इस तरह के प्रश्न हमें वहाँ पर देखने को मिल रहे हैं। तो देखिए प्लास्टिक और गैर बायो डिग्रेडेबल पदार्थों पर यहाँ पर पूर्ण प्रतिबंध लगाया गया था ताकि आ, मेले के दौरान भी स्वच्छता बनाई रखें बनाई रखी जा सके। देखिए इसके लिए प्रशासन का काफ़ी महत्वपूर्ण योगदान रहता है। प्रशासन ने यहाँ पे हंड्रेड अस्थायी शौचालय स्थापित किए गए थे और थोड़ा सा जो Himachal Pradesh का जनमानस है वो भी प्रशासन की सहायता करे तो ये हमारा Himachal Pradesh है एक बहुत ही सुंदर प्रदेश बन सकता है। Himachal Pradesh एचआईवी पॉजिटिव बच्चों के लिए शिक्षा योजना शुरू करेगा। देखिए अभी आप <clears throat> देख रहे होंगे Himachal Pradesh में माननीय मुख्यमंत्री श्री सुखविंदर सिंह सुक्खू जी के द्वारा मुख्यमंत्री सुखाश्रय योजना शुरू की गई है। जो अनाथ बच्चे हैं, ठीक है, उनके देखिए सरकार की तरफ से उन्हें चिल्ड्रन ऑफ द स्टेट के रूप में अडॉप्ट किया गया है। उनके रहने का खर्चा है, खाने का खर्चा है, पढ़ाई का खर्चा है, पढ़ाई के बाद उनके रोज़गार की बात है तो सरकार उसके लिए भी उन्हें स्टार्टअप के लिए प्रोत्साहन दे रही है। एक बहुत ही अच्छी योजना Himachal Pradesh में सरकार के द्वारा शुरू की गई है। और देखिए इस योजना के सफल कार्यान्वयन के लिए हिमाचल के मुख्यमंत्री माननीय श्री सुखविंदर सिंह सुक्खू जी के द्वारा कहा गया है कि आने वाले समय में प्रदेश सरकार जो एचआईवी पॉजिटिव बच्चे हैं उनके लिए भी देखिए एक योजना लेकर आएगी और इन एचआईवी पॉजिटिव बच्चों की संख्या Himachal Pradesh में तीन सौ बताई जा रही है। आप देखिए सिंपली आप Elite Study O dot O R G website पे जाएंगे तो इस वेबसाइट पे भी हम आपको बता दें हमारी टीम नियमित रूप से विभिन्न तरह के एग्जामिनेशन से संबंधित जो अध्ययन सामग्री होती है, Daily Current Affairs है या और भी वैकेंसीज निकलती है, सारी जानकारी यहाँ पर भी अपलोड की जा रही है। तो आप इन दोनों वेबसाइट के माध्यम से Himachal Pradesh में किसी प्रतियोगी परीक्षा की तैयारी के लिए आगे बढ़ सकते हैं। अगले लेक्चर में हम पढ़ेंगे Himachal Pradesh की बहुत ही महत्वपूर्ण घटनाएं, जिसमें हम Himachal Pradesh के डॉक्टर यशवंत सिंह परमार औद्योगिकी एवं वानिकी विश्वविद्यालय में जो दीक्षांत समारोह हुआ है उसमें कुछ विशेष घटनाएं यहाँ पे घटित हुई है। उसके बाद देखिए मीना चंदेल को राष्ट्रीय पुरस्कार मिला है। राष्ट्रीय खेलों के सैंतीसवें संस्करण का आयोजन हुआ था, उसमें Himachal Pradesh की क्या स्थिति रही है। इस तरह की बहुत ही महत्वपूर्ण घटनाएं आपको मिलेगी लेक्चर नंबर टू में, तो आप पढ़ते रहिए और आगे बढ़ते रहिए। Thank you very much. Keep watching Elite Study YouTube channel.